स्टार्ट करें। देखो जी, मेरा नाम पवन चौधरी है, मैं भरतपुर से हूँ। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमारी लगभग हमें यहाँ बैठे बैठे बीस दिन हो गए। आज सभी भाई और बहन अपनी मानसिक तनाव से परेशान हैं। अब तो शारीरिक स्वास्थ्य भी खराब होने लग गया, आवाज़ भी बंद होने लग गई, क्योंकि इस धूल के धूमिल में यहाँ रह के हम बहुत ही विकट परिस्थितियों से गुजर रहे हैं। लेकिन सरकार तो यहाँ सुनने ही नहीं आ रही। सरकार का नाम ही सर से स्टार्ट होता है और जिस नाम के आगे सर लग जाती है वो तो भैया बड़ा बन जाता है। तो सर की कार यहाँ तक नहीं पहुँच रही है। तो हम निवेदन करते हैं भाई सरकार से कि आप, आप नहीं तो आपके नुमाइंदे यहाँ भेजो। और हम पंद्रह बीस दिन से यहाँ बैठे हैं, लड़कियाँ हमारी बहनें यहाँ बैठी हैं, उनकी सुरक्षा का कोई जिम्मा नहीं उठा रहा। ये चयनित शिक्षक आस लगाए बैठे हैं इस भजनलाल सरकार से कि आप एक बार आके हमारी बात तो सुनो। हम बीस दिन से अपना गला चीड़ चीड़ के ये कह रहे हैं कि हमारी बात सुनो, हमारी बात सुनो। हम सेलेक्ट हो चुके हैं, एग्जाम दे के यहाँ तक पहुँच चुके हैं। एग्जाम में जो परेशानियाँ उठाई हैं उनको झेल के यहाँ तक पहुँचे हैं। अपना रिजल्ट करवाने के लिए अधीनस्थ गए, ज्वाइनिंग के लिए आज भी भटक रहे हैं। पता नहीं कब तक भटकना पड़ेगा। मैं निवेदन करता हूँ ऐसी सरकार से कि हमारे, हमारे आवाज़ को सुने और हमारी इस कोर्ट में सुनवाई करवा के हमारा काम करवाए। आखिर क्यों युवाओं को यहाँ पर ज़बरदस्ती इस खुले आसमान के नीचे बैठने के लिए मजबूर किया जा रहा है? सरकार ना, ना सुन रही, ना चाह रही, या कोई कुछ जवाब है तो वो कम से कम हमें, हमारे यहाँ आके बता तो दो कि भाई हम ऐसा नहीं कर रहे, आपको सेलेक्ट नहीं करना चाह रहे, आपको हम नहीं कुछ देना चाह रहे। आखिर क्यों? सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर नियुक्ति क्यों नहीं, पंद्रह हजार को क्यों और छह हजार को क्यों नहीं? क्या कारण है उस चीज़ का? हमें उस चीज़ का जवाब चाहिए सरकार से, आखिर नियुक्ति क्यों नहीं? सबसे बड़ी वजह है, क्या वजह है जो हमें आप नियुक्ति नहीं देना चाहते? उस वजह को जानने चाहते हैं हम। या फिर आपके पास कोई वजह नहीं है तो हमारा रास्ता खुला हुआ है, हम अपनी सीट तक पहुंच गए हैं, हमारी सीट सेलेक्ट हो चुकी है, हमें ये तक पता चल गया कि भाई हमारा स्कूल कहाँ है, हमारी कर्म स्थली कहाँ है। वहाँ तक जाने के लिए सरकार हमारी हेल्प करे और हम निवेदन करते हैं सरकार से कि कोर्ट में हमारी न्यायपालिका से सुनवाई करवा के और हमारा काम करवाए। ये हमारी।
मैं यही गौर करना चाहता हूँ कि हम सब Reet Level 1 के छात्र हैं जो कहीं ना कहीं हमारे से रूप से प्रताड़ित हैं और हमारी कोई पीड़ा को ख़त्म की जाए और हमें नियुक्ति दी जाए जल्दी से जल्दी। हमारा सबकी एक ही बात है, एक ही संकल्प, एक ही नारा, नियुक्ति दो, नियुक्ति दो, कैसे भी दो, नियुक्ति दो और हमारी मजबूत इसी से हमारी मजबूती से पैरवी करवाओ और हमारी यथास्थिति बहाल करके हमको नियुक्ति दो जल्दी से जल्दी। मैं यही कहना चाहता हूँ सरकार से।
हम तो यही कहते हैं सरकार हमारी बात क्यों नहीं सुन रही है। हम लड़के इतने दिनों से यहाँ बैठे, अभी तक सरकार ने हमारी बात नहीं सुनी है। न उनकी तरफ से कोई बात बताने के लिए आया है, न उन्होंने हमें खुल करके बात बताई। जब भी अधिकारी के पास जाते हैं तो कोर्ट का मैटर है, कोर्ट का मैटर है। जब रात को बारह बजे कोर्ट खुल सकते हैं तो इन लड़कों के लिए क्यों नहीं सुनवाई हो सकती है। तेरह डेट मिली है कम से कम, कभी सुनवाई नहीं होती है, कभी जज पलट जाता है, कभी वकील पलट जाते हैं।
इस लिस्ट में नाम ही नहीं मिलता है।
मतलब एक बार भी ढंग से पाँच मिनट तक कोर्ट में हमारी सुनवाई नहीं हुई। इसका क्या कारण है, ये हमें बताया जाए।